Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं some basic information about Charaka Samhita. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले उपदेष्टा के बारे में पढ़ते हैं। तो CHARAKA SAMHITA के जो उपदेष्टा हैं इनका नाम आत्रेय पुनर्वसु है और आत्रेय पुनर्वसु का काल थाउजेंड बीसी है, जिसे हम उपनिषद काल कहते हैं। उपदेष्टा को एक्सपोंडर कहते हैं, एक्सपोंडर। दूसरे नंबर पे हमारे पास तंत्रकर्ता आते हैं। तो तंत्रकर्ता ऑथर होते हैं और तंत्रकर्ता का नाम है अग्निवेश और अग्निवेश का काल है thousand BC, same as Atreya Punarvasu, जिसे उपनिषद काल कहा जाता है। प्रतिसंस्कर्ता या रिडक्टर कह सकते हैं आप। तो प्रतिसंस्कर्ता का नाम है आचार्य चरक, जिनका काल 200 बीसी है, जिसे शुंग काल कहा जाता है। फोर्थ नंबर पर संपूरक आते हैं। तो संपूरक का नाम है आचार्य दृढ़बल और दृढ़बल का काल 400 एडी है, जिसे गुप्त काल कहा जाता है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन डिस्कस करते हैं जो CHARAKA SAMHITA में दी गई है या CHARAKA SAMHITA में जिसका वर्णन आया है। तो सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ योग देखते हैं। तो टोटल योग या टोटल फॉर्मुलेशंस जो CHARAKA SAMHITA में मेंशन्ड हैं वो है 1949। टोटल सूत्र जो लिखे गए हैं CHARAKA SAMHITA में उनकी संख्या है 9295, बानवे सौ पचानवे सूत्र लिखे गए हैं। टोटल श्लोका की बात की जाए तो टोटल नंबर ऑफ श्लोक जो आपको CHARAKA SAMHITA में मिलेंगे वो 12,000 हैं। 12,000 श्लोक जो हैं वो CHARAKA SAMHITA में वर्णित हैं। महाकषाय की बात की जाए तो 50 महाकषाय का वर्णन CHARAKA SAMHITA में आया है, चैप्टर नंबर 4 ऑफ सूत्र स्थान में आया है। तो महाकषाय क्या होता है? Group of decoctions, group of decoctions को महाकषाय कहते हैं। चरक ने 50 महाकषाय का वर्णन किया है। तो अब हम थोड़ा सा महाकषाय के बारे में डिटेल में देखते हैं। अगर देखा जाए तो हर किसी एक महाकषाय को, हर किसी एक महाकषाय में चरक ने, आचार्य चरक ने टेन ड्रग्स रखे हैं। हर किसी एक में 10 ड्रग्स रखे गए हैं। तो 50 महाकषाय में अगर हर किसी में एक है तो 50 में 500 होने चाहिए थे, 500 ड्रग्स या 500 औषध होने चाहिए थे। लेकिन 500 ना होते हुए कुल संख्या 274 है, 274 जो है कुल संख्या है, टोटल औषध है महाकषाय में। इसका रीज़न ये, ये काम इसलिए आ रहा है क्योंकि कुछ ड्रग्स जो हैं वो रिपीट हुए हैं इसके अंदर। जैसे मुलेठी जो है 11 टाइम्स ये रिपीट हुई है, डिफरेंट डिफरेंट महाकषायाज के अंदर ये रिपीट हुई है 11 टाइम्स।
पिपली का देखा जाए तो नाइन टाइम्स ये रिपीट हुई है और हरितकी का देखा जाए तो ये सेवन टाइम्स रिपीट हुई है। अब देखते हैं आचार्य चरक ने जो बुक लिखी है CHARAKA SAMHITA, इसके बारे में आप देखते हैं। तो CHARAKA SAMHITA को अगर देखा जाए तो 120 चैप्टर्स इसमें हमें मिलते हैं और ये 120 चैप्टर्स 8 स्थान में डिवाइड हैं, जिसे अष्ट स्थान कहते हैं। अष्ट होता है आठ और स्थान होते हैं डिवीजन। तो एट, एट डिवीजन्स इसमें आपको मिलेंगी। सबसे पहली डिवीजन का नाम है सूत्र स्थान, इसमें 30 चैप्टर्स रखे गए हैं। दूसरे नंबर पर आता है निदान स्थान, जिसमें 8 चैप्टर्स रखे गए हैं। थर्ड पे आता है विमान स्थान, जिसे 8 चैप्टर्स इसमें भी आते हैं। शरीर स्थान फोर्थ नंबर पे है, जिसमें 8 चैप्टर्स हैं। फिफ्थ नंबर पे हमारा इंद्रिय स्थान है, जिसमें 12 चैप्टर्स हैं। सिक्स्थ नंबर पे चिकित्सा स्थान है, जिसमें 30 चैप्टर्स हैं। सेवन्थ नंबर पे कल्प स्थान है, जिसमें ट्वेंटी चैप्टर, ये, ट्वेल्व चैप्टर्स हैं। एट्थ नंबर पे सिद्धि स्थान है, जिसमें 12 चैप्टर्स हैं। तो टोटल संख्या की बात की जाए तो 120 चैप्टर्स आपको ऐड करके मिलेंगे। अब जो फर्स्ट फाइव हैं, जो फर्स्ट फाइव स्थान हैं, इन्हें हम पूर्वार्ध बोलते हैं, पूर्वार्ध बोलते हैं। और पूर्वार्ध को हम वॉल्यूम 1 के साथ कंपेयर कर सकते हैं। पूर्व होता है बिफोर और अर्ध होता है हाफ, तो इस वजह से हम इसको वॉल्यूम 1 के साथ कंपेयर करते हैं और इसको पूर्वार्ध कहा जाता है। 5 स्थान जो फर्स्ट 5 हैं इनको। तो बाकी जो बचते हैं 3 स्थान बचते हैं, चिकित्सा स्थान, कल्प स्थान, सिद्धि स्थान, इनको हम उत्तरार्ध कहते हैं और उत्तरार्ध को हम वॉल्यूम 2 के साथ कंपेयर करते हैं। अब इंपॉर्टेंट एक पॉइंट देखते हैं हम, चक्रपाणि दत्त के बारे में पढ़ते हैं। तो आचार्य चक्रपाणि दत्त जो हैं उन्होंने एक इंपॉर्टेंट कमेंट्री लिखी है CHARAKA SAMHITA पे। CHARAKA SAMHITA पे उन्होंने इंपॉर्टेंट कमेंट्री लिखी है, टीका लिखी है, जिसका नाम है ayurveda दीपिका। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी-कभार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि CHARAKA SAMHITA पे जो कमेंट्री ayurveda दीपिका है वो किसने लिखी है, तो आचार्य चक्रपाणि दत्त ने लिखी है। और आचार्य चक्रपाणि दत्त का काल अलेवेंथ सेंचुरी एडी है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही करते हैं।